नमस्कार दोस्तों, रेणु की रसोई में आपका बहुत बहुत स्वागत है। और आज हम बनाने जा रहे हैं बेडू की रोटी। जैसा कि मैंने आपको पहले भी रेणु की रसोई में बेडू की पूरियाँ दिखाई थी, वैसे ही आज हम बता रहे हैं बेडू की रोटी बनाना। आप देख सकते हैं ये हमारी बेडू की रोटियाँ बन रही हैं और इसकी जो सबसे अच्छी बात यह है कि उसे हम आग में अगर बनाएँ तो वो ज़्यादा टेस्टी होती हैं। तो आपके सामने दिख रही हैं। इसके लिए सबसे पहले हमें उड़द दाल को पीस लेना होता है। उड़द दाल हमने एक रात पूरी भिगाई थी और उसके बाद हमने इसे सिलबट्टे में पीसा है। सिलबट्टे में पीसा हुआ आज ज़्यादा बेहतर होता है। आप मिक्सी में भी पीस सकते हैं, लेकिन ये हमने सिलबट्टे में पीसा हुआ है। आप देख सकते हैं थोड़ा सा ड्राई ड्राई सा है ये, क्योंकि इसका पूरा पानी निथार लिया था। और अब हमने इसमें धनिया मसाला, जीरा मसाला और हल्दी डाल लिया है। साथ में हम इसमें थोड़ा सा नमक डालेंगे स्वाद के लिए। और अजवाइन आप इसमें ज़रूर डालें, क्योंकि अजवाइन जो होती है इसकी तासीर को गर्म कर लेती है। थोड़े चिली फ्लेक्स या लाल कुटी मिर्च हम इसमें डाल रहे हैं। और ये सभी चीज़ें जब आप डाल लेंगे तो इसे अच्छे से मिक्स कर लें। जैसे कि आप देख रहे हैं, पहले जो हमारा मिक्सचर बना हुआ है वो थोड़ा सा ड्राई ड्राई सा है, लेकिन जैसे ही हम ये सारे मसाले और नमक इसमें ऐड करते हैं तो ये थोड़ा सा गीला गीला सा होने लगता है। और ये एक उत्तराखंड की काफ़ी फेमस डिश है। ठंडों में ये काफ़ी बनाया जाता है आग के सामने, क्योंकि इसमें ज़रूरी है कि आप आग में ही इन्हें सेकें बेड़ू की रोटियों को, इसलिए जाड़ों में ये काफ़ी बनती है ये डिश बेडु की रोटी। आप इसे बेडू दाल की जो उड़द दाल की जो भरावन है वो वाली रोटी भी कह सकते हैं, उड़द दाल से भरी हुई रोटी। आटा हमने पहले ही गूंथ के रख लिया था, तो अब हम इसकी लोई बनाते हैं आटे की। और आटे की लोई जब हम बनाएंगे तो लो, लोई के बीच में ही हम इस उड़द दाल को एक स्पून से भरेंगे, एक चम्मच से भरेंगे। दोस्तों, उत्तराखंड में जो हमारे पारंपरिक फूड हैं वो काफ़ी पौष्टिक और अकॉर्डिंग टू टाइम, मौसम ये सब देखकर बनाए जाते हैं, तो उनका आपके स्वास्थ्य पर भी हमेशा अच्छा ही अनुकूल प्रभाव पड़ता है। तो इस तरीके से जो डिशेज हैं, जैसे मडवे की रोटी है, ये बेडू की रोटी है, ये अधिकतर ठंडों में बनाई जाती है। ये देखिए, हमने इसमें लोई में स्पेस बना लिया था और इस पर अब हम अपना उड़द दाल भरकर थोड़ा सा चुटकी भर आटा फैला देंगे। इससे होता क्या है कि जो आपका भरावन है वो चिपकता नहीं है रोटी में और वो अच्छे से फटती नहीं है रोटी। आप अच्छे से देखिए, ये देखिए, इस तरीके से हमने रोटी को पैक कर लिया बिल्कुल, और इससे रोटी फटेगी नहीं, मसाला जो है बाहर नहीं आएगा, अच्छे से आपकी बन जाएगी। यही टेक्निक मैंने आपको जब हमने बेड़ू की पूरियां बनाई थी तब भी बताई थी। सेम वही टेक्निक, वही तरीका, वही स्टाइल है इसका। बस यह है कि उसे हम तलते हैं बेडू की पूरियों को और बेडू की रोटी को हमें सेकना होता है अच्छे तरीके से। तो वही तरीके से हम फिर से एक लोई उठाकर फिर से भरावन डालने वाले हैं। अगर आप बना रहे हो तो पहले इसी तरीके से लोई में भरावन डाल के अपने लोई बना लें ताकि उनको आप एक साथ बेल सकें, उससे थोड़ा समय भी बच जाता है। और हम लोग जो यहाँ पर आज कर रहे हैं, ये हमारे पूरी महिला मंडली, मेरी भाभी, मेरी मम्मी, मैं, हम सब लोग मिलकर ये बना रहे हैं। ये पकवान बनाने का एक अच्छा फ़ायदा यह है कि आपके पूरे परिवार की सभी महिलाएँ मिलकर एक चूल्हे में इकट्ठा होके साथ में बातें करते हुए खाना बनाते हैं तो बहुत अच्छा महसूस होता है। ये देख लीजिए, ये लोई फिर से बन गई है। और आज मैं आपको ये लोई जो है आप इन्हें आप हाथों से भी बेल सकते हो, हाथों से थपथपाते हुए भी बना सकते हो और चकले बेलन की सहायता से भी बना सकते हो। तो आज आपको मैं दोनों तरीके से बताऊंगी। ये मेरी भाभी हैं तो ये भी बना रही हैं। और ये देखिए, अब ये मैं आपको हाथ से जो हमने लोई बनाई थी भरावन डालकर, उसे रोटी की शक्ल हम इस तरीके से देंगे। ये देखिए, हल्के हल्के हाथों से हमने उसे प्रेस करते रहना है और इस तरीके से ये अपने रोटी के आकार को ले लेती है। ये देखिए, बहुत सरल है, आप भी बहुत आसानी से इसे कर सकते हैं, इसमें कोई कठिनाई नहीं होती है। इसी जिस तरीके से हम रागी की यानी मडुए की रोटी बनाते हैं, सेम उसी तरीके से हम इसे बना सकते हैं बहुत आसानी से। और देखिए कितना बढ़िया इसका आकार आ रहा है। देखते रहिए, किनारों से प्रेस करते रहिए। बहुत सुंदर मेरी रोटी दिख रही है और तवे में हमने ये डाल दी है। देखिए, है ना बहुत आसान तरीका। और हमारी जो कुमाऊं के जो खाना है अधिकतर सब बहुत आसान पर पौष्टिक है। उस इनको बनाने में आपको बहुत ज़्यादा सामग्री की आवश्यकता नहीं होती, लेकिन पौष्टिक होते हैं। तो मुझे बहुत पसंद है। एक्चुअली उत्तराखंड का खाना मुझे बहुत पसंद है, तो मैं दिल्ली पर में भी काफ़ी बनाती रहती हूँ। लेकिन जब भी मैं अपने मायके अपने घर आती हूँ तो मैं ज़रूर मम्मी से ज़िद करके ये सब चीज़ें बनवाती हूँ कि मम्मी हमको ये खाना है। और माँ के हाथ का तो खाना दुनिया का कोई भी शेफ़ उसको चेज़ नहीं कर सकता, उसके जैसा खाना नहीं हो सकता माँ के हाथ का खाना जो है। तो ये जब भी मैं आती हूँ अपने घर पे तो हम ज़रूर बनाते हैं। ये मेरी भाभी बेल रही हैं और चकला बेलन की सहायता से अभी हम ये रोटी बना रहे हैं। इससे पहले आपको मैंने हाथों की सहायता से बनानी सिखाई थी, अब मेरी भाभी जो है ये चकला बेलन की सहायता से बना रहे हैं। और हम तीनों जने आज मिलकर अच्छा सा पकवान ये बना रहे हैं।
और साथ में आपको दिख रही होगी वीडियो में पुराने समय की महट, वो जो कालीन जो होती है ये माता जी आज मेरी बेटियों के आने पे माँ बहुत खुश होती है। तो देखिए कितनी खुशी खुशी से मेरी मम्मी बेडु की रोटी बना रही है। और चूल्हे में बने खाने का तो उसका कोई जवाब ही नहीं होता। चूल्हे का बना खाना सबसे बेस्ट है। इसी वजह से हमने ये एक जो गोल वाला चूल्हा जिसे हम रून कहते हैं वो बना के रखा हुआ है कि कभी भी कोई पहाड़ी डिश अगर हम बनाएं तो उसका स्वाद ले सकें। ये देखिए कितनी सुंदर ये रोटी दिख रही है और इसमें घी की डली अगर हो ना तो इसे ऐसे ही खा जाऊं। ये देखिए सुंदर सी रोटियां।